MERN stack की सीरीज़ के अंदर हम लोगों ने पिछले वाले वीडियो में डिस्कस करा कि हम किस तरीके से डेटाबेस को अपनी एप्लीकेशन के साथ कनेक्ट करवा सकते हैं। मैं आपको सबसे पहले तो वो चीज़ करके दिखा देता हूँ। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो अभी भी कनेक्टेड यहाँ पे लिख के आ रहा है। फिलहाल मैं इसको फिर से रन करूँगा। रन करने के लिए मुझे यहाँ पे सी डी एंड जाना पड़ेगा सर्वर पर, ठीक है, क्योंकि अपने पास ये जो MERN stack है इसके अंदर दो डायरेक्टरीज हैं, एक सर्वर है और एक अपना क्लाइंट है। आप लोग यहाँ पे भी देख सकते हो एक क्लाइंट है एंड एक सर्वर है, ठीक है। मैं यहाँ पे लिखूंगा सिंपल नोड मोन और मेरी फाइल का नाम जिसको मुझे रन करना है ऐप डॉट जे एस। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो अपनी जो एप्लीकेशन है वो इस वाले पोर्ट पे रन कर रही है और यहाँ पे कनेक्टेड लिख के आ चुका है, बहुत ही बढ़िया। तो मैं एक काम करूँगा, सबसे पहले मैं दिखाऊंगा कि इस वाले पोर्ट पे कैसे रन कर रही है और क्या अपने को दिखाई दे रहा है। तो इसको हटाते हैं और यहाँ पे मैं सिंपल लोकल होस्ट और इसकी जगह मुझे 8000 पास करना है। और देखो हेलो वर्ल्ड, आप लोग क्लियर देख सकते हो हेलो वर्ल्ड यहाँ पे आ रहा है, बहुत ही बढ़िया। और इसी के साथ साथ मुझे यहाँ पे जैसे मान लो कि मैंने कुछ और भी एक आधा पेज क्रिएट करा ही होगा, तो अबाउट है, कॉन्टैक्ट है, तो जैसे मैं यहाँ पे सिंपल चलता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ स्लैश अबाउट, तो यहाँ पे दिस इज़ अबाउट पेज, ठीक है। और जैसे मैं यहाँ पे सिंपल टाइप करता हूँ कॉन्टैक्ट, तो दिस इज़ कॉन्टैक्ट पेज, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे चीज़ें अपने पास आ रही है। अब अपने को क्या करना क्या पड़ेगा, अब अपने को सिंपल करना ये पड़ेगा कि हम, आप लोग क्लियर देख सकते हो, एक तो सर्वर है और एक क्लाइंट है, दो अपने पास यहाँ पे डायरेक्टरी हैं, ठीक है। तो हम आज की इस वीडियो में एक सिंपल सी यूआई को क्रिएट करेंगे, एक यूआई को क्रिएट करेंगे, मतलब एक सिंपल सी वेबसाइट होगी और एक ऊपर उसके हेडर होगा और एक सिंपल सा साइन अप का फॉर्म क्रिएट करेंगे, ठीक है। ये दो चीज़ आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं। तो हम लोग इसके अंदर यूज करेंगे Next.js का। तो यहाँ पे जो क्लाइंट है, ये जो क्लाइंट है इस पे अपने को शिफ्ट होना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले इसको कंट्रोल सी करता हूँ इसको, ठीक है, मतलब इसको टर्मिनेट करता हूँ मैं। और यहाँ पे मैं simple C D dot dot type करता हूँ, मैं एक कदम पीछे जाना है मुझे, तो यहाँ पे सी डी डॉट डॉट करना पड़ेगा। अब मैं बिल्कुल फ्रेशली मेरी Next.js की एप्लीकेशन को यहाँ पे प्रॉपरली इंस्टॉल करना चाहूँगा क्लाइंट के अंदर। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा इंस्टॉल करने के लिए एन पी एक्स, ठीक है, और यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा क्रिएट नेक्स्ट ऐप और एट द रेट यहाँ पे क्वेश्चन कर रहा है what is your project name. मैं यहाँ पे सिंपल डॉट टाइप करूँगा, मतलब इस क्लाइंट के अंदर ही मुझे सारे मेरे जितनी फाइल्स डायरेक्टरीज होगी उसको यहाँ पे रखना है। तो would you like to use TypeScript, no, yes lint, yes, and Tailwind C S S, no, source directory yes, no, no कर दिया मैंने, कोई दिक्कत नहीं है। App router, app router yes, and ये सारी चीज़ें मैं कुछ इस तरीके से इनको प्रॉपरली इंस्टॉल कर लूँगा। और आप लोग यहाँ पे क्लाइंट में देख ही सकते हो इस तरीके से चीज़ें यहाँ पे आ चुकी हैं कुछ।
और यहाँ पे चीज़ों को इंस्टॉल कर रहा है तो थोड़ा सा इसमें टाइम लगता है, हार्डली वन मिनट। एप्लीकेशन यहाँ पे प्रॉपरली इंस्टॉल हो चुकी है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ऐप ऐप सब यहाँ पे आ चुकी है। और मैं मेरी ऐप को रन करने के लिए यहाँ पे लिखूँगा, क्या लिखूँगा मैं, मैं लिखता हूँ N P M run dev. Proper run भी हो चुकी है। यहाँ पे हम लोग चेकआउट करते हैं तो आप लोग यहाँ पे क्लियर देख सकते हो सब बढ़िया चल रहा है। यही होती है अपनी बाय डिफ़ॉल्ट Next.js वाली एप्लीकेशन, ठीक है। अब हम लोग करेंगे क्या, सबसे पहले आ, यहाँ पे देखो ऐप है, इस ऐप के अंदर सबसे पहले पेज डॉट जे एस अपने को कुछ चाहिए तो है नहीं इसमें, तो हम इसको हटा देंगे। और सबसे पहले इस टर्मिनल को भी हम लोग इस तरीके से हटा देते हैं यहाँ से, ठीक है। ये जो ग्लोबल डॉट सी एस है इसमें भी अपने को कुछ नहीं है, हटा दो, कोई मतलब नहीं है। तो इस तरीके से मैंने चीज़ों को हटा दिया। सबसे पहले मैं एक डायरेक्टरी क्रिएट करूंगा इस ऐप के अंदर आके, होगा सिंपल कॉन्टैक्ट का। मान लो कि कॉन्टैक्ट नाम से मैंने एक डायरेक्टरी क्रिएट करी और मतलब जितने पेज होंगे मेरी वेबसाइट के अंदर उस हिसाब से मैं यहाँ पे डायरेक्टरी क्रिएट कर रहा हूँ। तो पेज डॉट जेएस नाम से मैंने एक सिंपल सी फाइल यहाँ पे क्रिएट करी। यहाँ पे मैं R F C react arrow function component export, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कॉन्टैक्ट पेज, तो कॉन्टैक्ट पेज, ठीक है, सिंपल। इसी के साथ साथ मैं एक और डायरेक्टरी क्रिएट करूँगा, नाम से डायरेक्टरी क्रिएट करूँगा, और इसी के साथ साथ मैं एक आ, सर्विस नाम से डायरेक्टरी क्रिएट करूँगा, और इसी के साथ साथ मैं एक डायरेक्टरी क्रिएट करूँगा अपनी। आ, अभी के लिए हमने अबाउट कॉन्टैक्ट और सर्विस करी, और एक हम लोग साइन अप नाम से भी डायरेक्टरी क्रिएट कर ही लेंगे, ठीक है। यहाँ पे अबाउट के अंदर कुछ नहीं है तो एक सिंपल सी फाइल बनाई जाए। तो हम लोग यहाँ पे पेज डॉट जेएस करके एक फाइल बनाएंगे, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख दूंगा अपना जो भी अबाउट पेज है वो। यहाँ पे सर्विस के अंदर कोई फाइल नहीं है तो एक फाइल बनाई जाए सर्विस के अंदर पेज डॉट जे एस, ठीक है। और यहाँ पे भी क्या टाइप करा जाए, react arrow function component export, और ये अपना सिंपल सर्विस का पेज है। ओके जी, साइन अप की बात बाद में कर लेंगे, अभी के लिए मैंने इसमें एक आ, चलो इसकी बात बाद में हम लोग कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने कुल मिला के काफ़ी सारी यहाँ पे फाइल वगैरह बनाई है, सभी को मैं क्लोज ऑल कर दूंगा, ठीक है, कुछ इस तरीके से। और ये मुझे बोला सेव करो, ठीक है। और अब जो पेज डॉट जेएस है वो अपना ओपन करते हैं यहाँ पे, और इसके अंदर मैं react arrow function component export इस तरीके से यहाँ पे डालता हूँ। ये सिंपल सा मान लो कि अपना होम पेज है, ठीक है। ये जो अपना पेज है ये अपना होम पेज है। अब देखो यार, मुझे सबसे पहले क्या चाहिए, मुझे सबसे पहले चाहिए कि मैं एक हेडर क्रिएट करूँ, और जो मेरा हेडर होगा वो सभी पेज पे सेम होगा, क्योंकि नेविगेशन होता है वो तो सभी पेज पे सेम ही होता है ना। तो मुझे एक हेडर क्रिएट करना पड़ेगा। तो मैं क्या करूँगा, इस ऐप के अंदर चलूँगा और यहाँ पर मैं इनको इस तरीके से करके यहाँ पे सिंपल सी एक डायरेक्टरी और क्रिएट करूँगा और कंपोनेंट्स नाम से, ठीक है, कंपोनेंट्स नाम से मैं एक सिंपल सी डायरेक्टरी क्रिएट करूँगा, जिसके अंदर सबसे पहले मैं एक हेडर, जो भी आप लोग कंपोनेंट क्रिएट कर रहे हो उसका जो फर्स्ट लेटर होगा वो आपको कैपिटल रखना है, हेडर डॉट जे एस इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख दूंगा एक सिंपल सा हेडर है तो हेडर, और हेडर के अंदर सबसे पहले क्या होगा, हम लोग अगर हेडर की बात करें तो हेडर में क्या होगा, सबसे पहले ऊपर ही ऊपर एक लोगो होता है वेबसाइट में, इसमें मैं डॉट लोगो करके इस तरीके से एक डिव बना लेता हूँ, ठीक है। और इसमें मेरे पास एक अभी की इमेज मैंने डाउनलोड करी थी, वो लोगो की इमेज है, वो यहाँ पे मैं पास कर दूंगा। और इसी के साथ साथ मैं नेविगेशन मुझे दिखाना है तो मैं अलग उसका एक कंपोनेंट क्रिएट कर रहा हूँ। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा सबसे पहले नेव डॉट जे एस कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे मैं रिएक्ट एरो फंक्शन कंपोनेंट एक्सपोर्ट, ये बहुत अच्छी चीज़ लगती है मुझे। और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मुझे सिंपल नेव, अ, इस तरीके से लिखना है। इसमें सबसे पहले मैं एक क्लास नेम सेट कर दूंगा जिसका नाम होगा नेव एंड ब्रांड। ओके, बहुत ही बढ़िया। इसमें मुझे लिंक को इंपोर्ट करना पड़ेगा, तो मैं लिखूंगा सबसे पहले इंपोर्ट किया जाए लिंक को इस तरीके से। और इसमें सबसे पहले लिंक तो होगा ही होगा। और यहाँ पे एच आर एफ के अंदर जैसे मान लो कि मेरा रूट क्या है, होम है, तो इस तरीके से मैं फॉरवर्ड स्लैश प्रोवाइड करूँगा, मैं लिखूँगा होम, ठीक है, ओके, बहुत ही बढ़िया। और मैं यहाँ पे एक सिंपल सी क्लास नेम प्रोवाइड करूँगा, मैं बोल दूँगा कि, अ, नेव आइटम इस तरीके से, ठीक है। डुप्लीकेट कॉपी करेंगे और यहाँ पे ये होगा सिंपल अपना अबाउट, और यहाँ पे मुझे अबाउट करना पड़ेगा। तो हेडर है, ये जो अपना नेविगेशन है इसको हमने प्रॉपर एक्सपोर्ट कर दिया। और ये जो हेडर है इसके अंदर आओ और इसके अंदर आके सबसे पहले आपको इंपोर्ट करना है अपने नेविगेशन को। कैसे करोगे, सिंपल कुछ नहीं करना, आपको इंपोर्ट करना तो आप लोग इंपोर्ट नेव करोगे, नेव से आप लोग नेव को ले लो, ठीक है। इसके जस्ट नीचे आओ और इसके अंदर आप आके इस तरीके से इसमें नेव को पास कर दो, तो आपका नेविगेशन प्रॉपरली इंपोर्ट हो चुका है। यही तो करना था। अब गाइज अपना जो हेडर है वो सभी पेज पे सेम रहने वाला है। तो ये जो लेआउट डॉट जेएस करके आपको एक फाइल मिल रही होती है, आपको यहाँ पे आना। सबसे पहले आप लोग करोगे क्या, यहाँ पे आपको इंपोर्ट करना है अपने हेडर को कंपोनेंट से, क्योंकि कंपोनेंट के अंदर ही तो हेडर है। तो यहाँ से आपको इस हेडर को प्रॉपरली इंपोर्ट कर लेना है। और फिर आपको करना क्या है, ये जो चिल्ड्रेन है ना, इस चिल्ड्रेन को कंट्रोल एक्स कर लो, मतलब कट कर लो आ, इस तरीके से, ठीक है, हेडर। और यहाँ पे आपका जो चिल्ड्रेन है वो पेस्ट हो जाएगा, ठीक है। चिल्ड्रेन क्या है, चिल्ड्रेन अपना जो पेज डॉट जैसा वही तो है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे प्रॉपरली इसको डाल दिया। ओके जी, एक बार हम लोग यहाँ पे चलते हैं और इसको टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे एक्सपोर्ट, ओके, रिफ्रेश करते हैं। आप लोग यहाँ पे क्लियर देख सकते हो, होम, अबाउट, मैंने अबाउट को लिख दिया है, इसको मैं कर लूँगा अबाउट, कोई दिक्कत नहीं है। सर्विस, कॉन्टैक्ट, साइन अप, और ये अपना होम पेज है। अब जैसे मान लो कि मैं अबाउट पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे अबाउट पेज आना चाहिए। यहाँ पे प्रॉपरली आ चुका है होम पेज, और यहाँ पे पेज रिफ्रेश अपना हो रहा है।
और अब जैसे मैं इस अबाउट पे क्लिक, और राइट देखो अबाउट पेज, ठीक है, सेम ही है ना, लेकिन ये जो अपना नेविगेशन है वो तो सेम ही है। सर्विस पे क्लिक करते हैं, सर्विस पेज, बहुत ही बढ़िया। कॉन्टैक्ट पे क्लिक करते हैं, कॉन्टैक्ट पेज, बहुत ही बढ़िया। साइन अप वाला हमने शायद बनाया नहीं तो वो अपने को दिखाई नहीं देगा, लेकिन देखो होम पे चलता हूँ, home page, about, service, contact, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। इस तरीके से अपना काम यहाँ पे हो चुका है। अब अपने को चाहिए भाई साहब एक इमेज, क्योंकि लोगो भी तो क्रिएट करना है अपने को। I M G इसको मैं ड्रैग करके, तो मैं यहाँ पे ड्रैग करके जो पब्लिक है इसके अंदर यहाँ पे डाल देता हूँ, ठीक है। तो पब्लिक के अंदर वो अपनी इमेज यहाँ पे आ चुकी है और इसको हम लोग यहाँ से हटा देते हैं। यहाँ पे जो अपना हेडर है वहाँ पे चलते हैं, इसके अंदर जो इमेज टैग है हम लोग इसका नाम डाल देते हैं इमेज का, इमेज डॉट पी एन जी, और अल्ट के अंदर हम लोग यहाँ पे लोगो पास कर देते हैं, ठीक है। सेव करते हैं, हालांकि मुझे इसकी विड्थ को भी लिखना पड़ेगा, नहीं तो ये प्रॉब्लम क्रिएट करेगी। मैं लिख देता हूँ इसको विड्थ 60। तो यहाँ पे क्लियर देख सकते हो कुछ इस तरीके से अपना अपना जो अबाउट है, होम है, सब कुछ यहाँ पे इस तरीके से दिखाई दे रहा है, बढ़िया है, सही है। तो अपना हेडर है उसको थोड़ा स्टाइल कर लेते हैं। स्टाइल बहुत आराम से कर सकते हैं। इसके अंदर हम लोग अलग अलग कंपोनेंट्स की, मतलब अलग अलग पेजेस की अलग अलग स्टाइल हम लोग इसके अंदर रख सकते हैं। कैसे रख सकते हैं बताता हूँ। ऐप है, इस ऐप के अंदर आओ, यहाँ पे सिंपल सी एक डायरेक्टरी क्रिएट करनी है और यहाँ पे इसका नाम लिख दो स्टाइल, ठीक है, इस तरीके से। स्टाइल पे सिंपल आप लोग जाओ, यहाँ पे आपको जैसे मान लो हेडर की चाहिए तो हेडर आपको लिखना पड़ेगा डॉट मॉड्यूल, ये आपको लिखना पड़ेगा और उसके बाद में आपको सी एस एस ऐड कर देना है, header dot module dot C S S, इस तरीके से, ठीक है। तो करना क्या है सबसे पहले, देखो सबसे पहले मान लो कि एक हेडर अंडरस्कोर करके क्लास है, कहाँ पे है, ऑब्वियसली हेडर डॉट जिस पे है, तो ये देखो हेडर डॉट जिस पे एक हेडर अंडरस्कोर क्लास है, तो ये जो हेडर अंडरस्कोर क्लास है यहाँ पे आपको आना है। इसकी विड्थ को मैं सेट करूंगा, कितनी सेट करूंगा, मैं 80% सेट करूंगा, ठीक है। मैं पैडिंग इसमें पास करूंगा, बॉर्डर बॉटम मैं यहाँ पे सेट करूंगा, कितना कितना सेट करूंगा, 1 पिक्सल का। एक बार सॉलिड वाइट कर देता हूँ, बाद में देखेंगे इसको एडिट करना होगा तो। और उसके बाद में मुझे क्या करना पड़ेगा, जितने भी इसमें आइटम है डिस्प्ले फ्लेक्स कर दो, जस्टिफाई कंटेंट सेंटर कर दो और अलाइन आइटम सेंटर कर दो, इस तरीके से, ठीक है। लेकिन मैं जस्टिफाई कंटेंट सेंटर ना करके मैं स्पेस और मैं करूँगा यहाँ पे आके अराउंड, इस तरीके से, ठीक है। मैं सेव करूँगा। अभी जो header dot module dot C S S है इसको मुझे यहाँ पे इसको यूज़ करना है हेडर के अंदर, तो मुझे लिखना पड़ेगा सिंपल इंपोर्ट करा जाए सबसे पहले तो किसको, स्टाइल को, कहाँ से, फ्रॉम जो एट द रेट आ रहा है उस पर आप लोग जाओ, डायरेक्टली टारगेट कर रहा है अपने सोर्स को, इसमें ऐप के अंदर जाना है और उसके अंदर आपको सिंपल स्टाइल पे चलना है। स्टाइल पे चल के आपकी एक फाइल आपको मिलती है, उसको आप लोग यहाँ पे ले लो। ये जो हेडर है अंडरस्कोर है इसको आप लोग यहाँ से हटा दो। स्टाइल 1 सेकेंड, आपको यहाँ पे इस तरीके से स्टाइल क्या हो रखा है, यहाँ पे मैं लिखूंगा स्टाइल डॉट हेडर अंडरस्कोर इस तरीके से सेव करो। पे देख सकते हो कुछ इस तरीके से इसका यहाँ पे आउटपुट आ रहा होता, बहुत ही बढ़िया। हम करेंगे क्या, सबसे पहले हम एक काम करेंगे गाइज, और वो काम अपना ये होगा कि मेरे पास ऑलरेडी कलर रखा हुआ है। ये देखो मेरे पास यहाँ पे ऑलरेडी बैकग्राउंड का कलर रखा हुआ है, तो मैं क्या करूँगा, इसका यूज़ करूँगा। और मैं इसको यूज़ करने के लिए मैं यहाँ पे चलूँगा अपना जो global dot C S S है यहाँ पे चलेंगे और यहाँ पे कुछ बेसिक सी हम लोग सी एस एस लिखते हैं वो यहाँ पे टाइप करेंगे। लिखेंगे बॉडी की कुछ विड्थ होगी, ऑब्वियसली होगी ही, तो हंड्रेड परसेंट हम लोग सेट करेंगे। हाइट हम लोग hundred view port height set करेंगे। और उसके बाद में जो मेरा बैकग्राउंड का कलर है वो यहाँ पे मैं कंप्लीट कॉपी करके यहाँ पे इसके अंदर आके मैं पेस्ट कर दूंगा। राइट, सो अब अगर मैं आपको इसका आउटपुट दिखाऊं तो ऑलराइट, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो जो अपना कलर है वो भी यहाँ पे प्रॉपरली हो चुका है। कैसा लगा? बहुत ही बढ़िया। अब अपने को करना क्या है, यहाँ पे होम है, अबाउट है, सर्विस है, लेकिन यार ये जो अबाउट है ये मैंने पूरा नहीं लिख रखा है, पता नहीं आ, ये मैं कैसे भूल सकता हूँ इतनी बड़ी चीज़, और ये सही नहीं लगेगी बाद में। तो मुझे यहाँ पे देखो बाउट कर रखा है, मैंने इसको करना था, ठीक है, मैंने इसको प्रॉपरली अबाउट कर दिया, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। ये जो नेविगेशन आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर, इसको अपने को यहाँ पे प्रॉपर सेंटर में लेके आना है। और दूसरी बात ये करनी है कि इसमें जो अपने को नेव आइटम्स दिखाई दे रहे हैं, जैसे मान लो आपको दिखाई दे रहा है होम, अबाउट, सर्विस, कॉन्टेक्ट, है ना, ये सारी चीज़ें आपको दिखाई दे रही हैं, इसको थोड़ा सेटलमेंट करना है। तो वो कैसे कर सकते हैं, कुछ नहीं करना, आपको सिंपल चलना अपने हेडर मॉड्यूल के अंदर और यहाँ पे आपको करना क्या है, पोजीशन रिलेटिव दे दो आप लोग, ठीक है, इस तरीके से आप लोग रिलेटिव दे दो एंड लेफ्ट से आप लोग 50% दे दो एंड ट्रांसफॉर्म आप लोग ट्रांसलेट एक्स माइनस फिफ्टी परसेंट कर दो, इससे सेंटर में तो आ ही जाएगा। और ये जो वाइट कलर थोड़ा ज़्यादा है इसमें मुझे थोड़ा कम करना पड़ेगा इसको इस तरीके से। और गाइज मैं एक चीज़ और करना चाहूँगा और वो चीज़ मेरी ये है कि जो अपना आ, है नेविगेशन, इसके अंदर मैं इंपोर्ट करना चाहूँगा इसको। अगेन मैं कोई दूसरी इसकी स्टाइल को नहीं क्रिएट करने वाला, इसी फाइल को मैं प्रॉपरली इंपोर्ट करूँगा मेरे नेव के अंदर। और बहुत आराम से कर सकते हैं, जैसे मैंने हेडर के अंदर करी थी वैसे ही करना है। स्टाइल फ्रॉम, और यहाँ पे इस तरीके से आप लोग एट द रेट ऐप पे सिंपल चलना है। इसके बाद में आपको चलना है अपने स्टाइल पे। स्टाइल पे जाने के बाद में आपको चलना है हेडर मॉड्यूल्स पे, ठीक है। यहाँ पे जो नेव ब्रांड है, इस नेव ब्रांड को आप लोग कम्प्लीटली कट करके यहाँ पे आप लोग स्टाइल यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे आप लोग dot and nav underscore brand use कर सकते हो, ठीक है, इस तरीके से। तो जहाँ जहाँ पे मैंने ये जो क्लास नेम नेव आइटम्स रख रखा है, इसको मैं कंट्रोल डी कर लेता हूँ सभी को। और मैं क्या कर लेता हूँ, मैं यहाँ पे सिंपल चल के style and dot nav and ops, मुझे लिखना पड़ेगा नेव एंड आइटम, ठीक है, इस तरीके से मैं इसको कर लेता हूँ। बाद में लिखूंगा नेव ब्रांड के अंदर जाओ और यहाँ पे जो अपना नेव एंड अंडरस्कोर आइटम है उसको लो। सबसे पहले इसका जो कलर होगा वो यहाँ पे वाइट करो, ठीक है।
टेक्स्ट डेकोरेशन नन करो, नीचे आपको अंडरलाइन एक दिखाई दे रही है। यहाँ पे जो अपने को अंडरलाइन यहाँ पे दिखाई दे रही है अपने को रखना थोड़ी है, इसको अपने को हटाना है। तो हटाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, सिंपल टेक्स्ट डेकोरेशन यहाँ पे लिख देंगे नन, ठीक है। टेक्स्ट का जो भी ट्रांसफॉर्म होगा वो हम लोग कैपिटलाइज करेंगे, मतलब हर वर्ड का हर लेटर फर्स्ट वाला वो कैपिटल होना चाहिए। और दूसरी बात ये होगी मार्जिन हम इसमें सेट कर रहे होंगे, और आप लोग डिस्प्ले फ्लेक्स दे के आराम से गैप वाली प्रॉपर्टी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं चलो मार्जिन यूज़ कर दे रहा हूँ। Top to bottom zero and left and right ten pixel, ठीक है, कुछ इस तरीके से। और इसी के साथ साथ मुझे और क्या लगने वाला है वो देखेंगे, लेकिन उससे पहले मुझे यहाँ पे चलना पड़ेगा और देखते हैं कि इसका आउटपुट क्या आता है। तो मुझे पेज को रिफ्रेश करना है। सिंपल सी प्रॉब्लम आ चुकी है कि style nav item is not defined. Okay, तो यहाँ पे मैंने शायद ओके मैंने ये क्यों कर रखा भाई, मैंने ये क्यों कर रखा है, मुझे यहाँ पे सिंपल डॉट लगाना पड़ेगा ना। तो जहाँ जहाँ पे ये है, जहाँ जहाँ पे ये है, जो भी है ये, इसको मुझे कंट्रोल डी करना है और मुझे यहाँ पे डॉट प्रोवाइड करना है, ठीक है, इस तरीके से। अब मैं इसको सेव करूँगा, यहाँ पे क्लियर देख सकते हो कुछ इस तरीके से अपना होम, अबाउट, सर्विस, कॉन्टैक्ट। लेकिन लेकिन इसके अंदर जो टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म कैपिटलाइज है वो वाली प्रॉपर्टीज़ में ऐड नहीं हुई, क्योंकि आप लोग यहाँ पे देखो अबाउट का ए छोटा है, सर्विस का एस छोटा है, कॉन्टैक्ट का सी छोटा है। तो क्या करना पड़ेगा उसके लिए, बहुत ही सिंपल है, आपको सिंपल यहाँ पे चलना, टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म कैपिटलाइज आपने करा है, बट ये चीज़ यहाँ पे ऐड क्यों नहीं हो रही, चीज़ प्रॉपरली यहाँ पे सही नहीं हुई, I don't know ऐसा क्यों हुआ। मुझे इसको मैनुअल लिखना पड़ेगा अभी, और कोई क्या कर सकते हैं, और कुछ नहीं कर सकते और तो, तो मुझे यहाँ पे सिंपल चलना पड़ेगा अपने यहाँ पे चलता हूँ तो आप लोग देखो अबाउट सर्विस कॉन्टैक्ट, ये जो साइन अप वाला है इसको थोड़ा और सेटलमेंट करना है। एक काम और करेंगे हम लोग, लोगो और ये जो आइटम है यहाँ पे इन दोनों के बीच में बिल्कुल स्पेस नहीं है, तो अपने को क्या करना पड़ेगा, एक सिंपल सी प्रॉपर्टी अपने को यहाँ पे लिखनी पड़ेगी। मैं लिखूंगा header dot module dot C S S और इसके अंदर मैं आऊँगा और यहाँ पे मुझे एक सिंपल सी प्रॉपर्टी ऐड करनी है, स्पेस अराउंड की जगह अगर मैं यहाँ पे बिटवीन ऐड कर दूँ, ये देख सकते हो यहाँ पे स्पेस आ चुका, अब थोड़ा कूल लग रहा है, ठीक है। इस वाले बटन को थोड़ा अपने को स्टाइल करना, थोड़ा अच्छा लगना चाहिए कि भाई हाँ ये साइन अप का बटन है, है ना। तो हम कैसे कर सकते हैं, हम यहाँ पे सिंपल चलेंगे और यहाँ पे मेरे पास ऑलरेडी कुछ कोड लिखा हुआ है, इसको मैं जल्दी से कॉपी करता हूँ, यहाँ पे मैं सिंपल पेस्ट करता हूँ। तो ये क्या है, बैकग्राउंड का कलर मैंने ये करा है, बैक ड्रॉ फिल्टर मैंने आपको बताया क्या होता है, इसको मैंने ब्लर करा है 2.5 पिक्सल और मैंने ये वेब किट बैक ड्रॉ फिल्टर करा है और बॉर्डर रेडियस मैंने 10 पिक्सल करी है और एक सिंपल सा मैंने बॉर्डर सेट करा है, ठीक है। और एक चीज़ मुझे और करनी पड़ेगी, मैं लिखूंगा यहाँ पे text transform note text decoration, मुझे लिखना पड़ेगा टेक्स्ट डेकोरेशन नन, सिंपल, ठीक है। और मैं अब यहाँ पे चलूँगा तो <laughs> ये क्या हुआ, यहाँ पे ये ऐसे कैसे हुआ, मुझे इसमें पैडिंग ऐड करनी पड़ेगी थोड़ी, तो मुझे इसमें थोड़ा पैडिंग ऐड करना पड़ेगा। तो मैं आराम से यहाँ पे पैडिंग ऐड कर सकता हूँ इसके अंदर। जैसे मान लो कि मैं Ten pixel and fifteen pixel का इसमें पैडिंग ऐड कर देता हूँ एक बार। आप लोग अभी देख सकते हो कुछ इस तरीके से अपना जो साइन वाला बटन है वो दिखाई दे रहा है। मैंने इसका बॉर्डर रेडियस काफ़ी ज़्यादा कर दिया, मुझे इतना ज़्यादा पसंद नहीं है, मैं उसको फाइव पिक्सल कर दूंगा, ठीक है। और मुझे एक आइकन लगेगा तो मैं आइकन को भी यूज़ करना चाहूँगा। आइकन मैं कैसे यूज़ कर सकता हूँ, मुझे चलना पड़ेगा सिंपल रिएक्ट आइकन्स पे, ठीक है। और यहाँ पे मुझे इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा, तो यहाँ से मैं जल्दी से इसको कॉपी करता हूँ और मैं क्या करता हूँ, मैं कंट्रोल सी टाइप करता हूँ, यहाँ पर आके सब कुछ क्लीन करता हूँ, मतलब मैं इसको टर्मिनेट कर देता हूँ प्रॉपरली। हाँ बिल्कुल, मुझे एक बार करना है, मैं चाहूँ तो नया टर्मिनल यहाँ से ओपन कर सकता था। पेस्ट करता हूँ, पेस्ट करके मैं एंटर करता हूँ। जो पैकेज है वो प्रॉपरली यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है, बहुत ही बढ़िया। अब हम लोग यहाँ पे चलेंगे और यहाँ पे सिंपल सा मुझे एक एरो चाहिए, मतलब एक एरो चाहिए। मैं आपको बताता हूँ मुझे कौन सा एरो चाहिए। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारी एरो की यहाँ पे प्लेट्स आ चुकी हैं। मुझे जैसे मान लो ये वाला एरो चाहिए तो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और इसको कॉपी करने के बाद मैं कैसे यूज़ करना, बेसिकली बी एस है ये, तो बी एस मतलब क्या, मतलब बूटस्ट्रैप। चलो टेस्ट करते हैं इसको। बूटस्ट्रैप यहाँ पे चलते हैं, इसको कॉपी करते हैं यहाँ से, यहाँ से इसको सिंपल कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद मैं क्या करूँगा, जो अपना है नेव, यहाँ पे हम लोग चलेंगे, इसके जस्ट मैं नीचे यहाँ पे इसको इस तरीके से पेस्ट कर लूँगा। मुझे एरो वाला आइकन चाहिए तो कंट्रोल एफ टाइप करते हैं और एक बार एरो टाइप करते हैं, देखते हैं कि कौन सा लेके चलता है अपने को, कहाँ पे लेके चलता है। ये वाला ही तो है वो। इसको यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे चलते हैं, इसके जस्ट आइकन नेम को रिप्लेस करके यहाँ पे पेस्ट कर देंगे इसको, और इसके आगे मैं कुछ इस तरीके से इसको ऐड कर दूंगा, ठीक है। इस तरीके से मैं इसको ऐड कर दूंगा। हाँ जी, बहुत ही बढ़िया। हमारा जो है एप्लीकेशन उसको रन करते हैं। एप्लीकेशन को यहाँ पे आके रन करता हूँ, मैं लिखता हूँ N P M run ops, मैंने गलती कर दी, मैं इसको कंट्रोल सी करूँगा अगेन और मैं वाई प्रेस करूँगा, मैं क्लीन करूँगा, मैं लिखूँगा N P M run dev. जो एप्लीकेशन अब प्रॉपर रन हो चुकी है, आपको मैं इसका आउट ऑलराइट। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी बढ़िया लग रहा है। इस पर होवर वाली फंक्शनलिटी अगर अपने को चाहिए तो हम लोग और इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये जो भी अपना साइन अप है इस पर होवर कोई करे तो हम इसकी ओपेसिटी क्या करेंगे, हल्की सी, ज़्यादा नहीं, पॉइंट सेवन करेंगे। और एक स्मूथ इफेक्ट अपने को दिखना चाहिए तो ट्रांजैक्शन ड्यूरेशन मैं यहाँ पे थ्री हंड्रेड या फिर टू हंड्रेड एम एस कर दूँ। लोग अब यहाँ पे सिंपल होवर करते हैं तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी बढ़िया लग रहा है, सही लग रहा है, ठीक है। सर्विस पे चलता हूँ, देखो सर्विस का पेज आ चुका है। अबाउट पे चलता हूँ, देखो अबाउट का पेज यहाँ पे आ चुका है। जैसे मैं यहाँ पे अगेन होम पे क्लिक करता हूँ तो देखो होम का पेज आ चुका है। कॉन्टैक्ट पे क्लिक करता हूँ तो कॉन्टैक्ट का पेज आना चाहिए। कॉन्टैक्ट का पेज यहाँ पे आ चुका है। सर्विस, सब होम, अबाउट, होम, सब बढ़िया अपना दिखाई दे रहा है। कोई पेज लोड भी नहीं हो रहा, सब बढ़िया। हम चाहेंगे कि कोई साइन अप वाले बटन पे क्लिक करे, इस साइन अप वाले बटन पे कोई क्लिक करे तो यहाँ पे साइन अप का फॉर्म अपने पास ओपन हो जाए, ठीक है, मतलब वो पेज ओपन हो जाए। तो वो हम किस तरीके से कर सकते हैं, बहुत सारे तरीके होते हैं, कैसे भी कर लो यार, ठीक है।
तो हम क्या करेंगे, हम चलेंगे सिंपल यहाँ पे देखो साइन अप नाम से हमने एक डायरेक्टरी क्रिएट करी थी, आपको याद ही है। यहाँ पे इसके अंदर आएंगे और एक सिंपल सी पेज डॉट जेएस नाम से एक फाइल क्रिएट कर लेंगे, ठीक है। सबसे पहले मैं एक काम करूँगा, सभी को मैं क्लोज ऑल करूँगा यहाँ पे, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल, सभी को सेव करो और क्लोज ऑल कर दो, ठीक है। और अब ये जो अपना पेज है इसको हम लोग यहाँ पे ओपन करेंगे और यहाँ पे मैं लिखूंगा रिएक्ट एरो फंक्शन कंपोनेंट एक्सपोर्ट, इस तरीके से। यहाँ पर आके मुझे एक सिंपल सा फॉर्म क्रिएट करना है। मेरे पास ऑलरेडी फॉर्म का कोड रखा हुआ, जल्दी से मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर लेता हूँ। बहुत ही सिंपल सा कोड है, क्या बताऊँ इसके बारे में। एच टी एम एल जो है वो ये है, ठीक है। अगर मैं आपको बताऊँ तो आप लोग यहाँ पे क्लियर देख सकते हो कि भाई एक फॉर्म है टैग, उसके अंदर सिंपल सा एक फॉर्म कंट्रोल नाम से क्लास है और यहाँ पे लेबल है यूज़र नेम के लिए, उसकी फिर फील्ड है और यहाँ पे सिंपल ईमेल का लेबल है, ईमेल की फील्ड है और फ़ोन का लेबल है और फ़ोन का फील्ड है यहाँ पे है। तो ये सारी बेसिक बेसिक चीज़ें हैं और नॉर्मल है सभी, और ये लास्ट में एक बटन है, ठीक है। और यहाँ पे मैं एक चीज़ और करना चाहूँगा, मैं लिखूँगा रजिस्ट्रेशन फॉर्म, तो मैं यहाँ पे सिंपल डाल दूँगा, या फिर मैं रजिस्ट्रेशन की जगह मैं लिखूँगा साइन अप और ओके मैं लिख दूंगा यहाँ पे फॉर्म। अपने को इनके लिए सिंपल सी एक स्टाइल क्रिएट करनी पड़ेगी, आपको पता है। तो स्टाइल के अंदर हम लोग चलेंगे और यहाँ पे हम लोग लिखेंगे simple sign up dot module, ठीक है, इस तरीके से dot C S S. Okay, simple सी बात है, कोई बड़ी चीज़ है ही नहीं। और यहाँ पे किसके लिए क्रिएट करोगे आप लोग, सबसे पहले तो आपको फॉर्म के लिए क्रिएट करनी है। तो मैं यहाँ पे डॉट फॉर्म अंडरस्कोर वो क्लासेस की जो मेरे पास सी एस एस वो ऑलरेडी रखी हुई है, तो मैं कुछ सी एस एस यहाँ से ले लूँगा, कॉपी करूँगा और ये मैंने यहाँ पे डाल दिया। बैकग्राउंड कलर वो ही जो मैंने बटन के लिए बनाई थी साइन अप वाले के लिए, वही सेम है, ठीक है। यहाँ पे सिंपल जाएंगे, इसकी जो विड्थ होगी मैं करूँगा यहाँ पे फोर्टी परसेंट, ठीक है। और इसी के साथ साथ मैं इसकी जो हाइट होगी ऑटो कर सकते हो। यहाँ पे आप लोग इसमें पैडिंग सेट कर सकते हो इसके पिक्सल। और एक बार इसको टेस्ट करते हैं। टेस्ट करने के लिए मैं यहाँ पे पेज डॉट जेएस पे चलूँगा और यहाँ पे इसको इंपोर्ट तो करना पड़ेगा अपने को। स्टाइल फ्रॉम ऐप के अंदर चलने के बाद में आपको चलना पड़ेगा स्टाइल पे। स्टाइल पे जाने के बाद में आपकी जो sign up dot module dot C S वाली फाइल है इसको आप लोग ले लो, ठीक है। सेव करते हैं। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ इस पे तो फोर जीरो फोर ऐसे कैसे हुआ भाई, फोर जीरो फोर ये पेज इसको नहीं मिला, ऐसे क्या हुआ, ऐसा मैंने क्या करा। तो मुझे चलना पड़ेगा सबसे पहले जो साइन अप पेज है यहाँ पे नहीं, नेव पे, ठीक है। और नेव के अंदर मैंने साइन अप को यहाँ पे इस तरीके से कर रखा, तो मुझे सही से देना पड़ेगा ना इसको। तो अपने यहाँ पे ब्राउज़र पे और यहाँ पे होम है, अबाउट है, सर्विस है, सब बढ़िया चल रहा है। साइन अप पे क्लिक करते हैं तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके से एक फॉर्म यहाँ पे बन के आया है। तो हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सेटलमेंट हम लोग करेंगे। तो हम कैसे कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल है। आपको यहाँ पे इसके अंदर चलना है और यहाँ पे करना क्या एग्जैक्टली आपको सबसे पहले तो आप पोजिशन इसकी रिलेटिव सेट करोगे, ठीक है। तो इस तरीके से रिलेटिव इसको फिफ्टी परसेंट कर दूंगा और यहाँ पे आके सिंपल ट्रांसफॉर्म ट्रांसलेट और एक्स माइनस फिफ्टी परसेंट मैं यहाँ पे सेट कर दूंगा, ठीक है।
और मुझे पैडिंग थोड़ी और चाहिए होगी, पैडिंग मैंने दी है यहाँ पे, तो मैं इसको ट्वेंटी पिक्सल पे क्लियर देख सकते हो कुछ इस तरीके से इसका आउटपुट यहाँ पे आ रहा है। अब मैं करूँगा क्या, सबसे पहले ये जो यूज़र नेम है, ईमेल है, ये जो फील्ड अपने को दिखाई दे रही है, इसको थोड़ा सेटलमेंट तो करना पड़ेगा ना अपने को। तो बहुत सिंपल तरीके से करेंगे हम लोग। यहाँ पे लिखेंगे कि जो अपना पेज डॉट जेएस है, यहाँ पे आपको सिंपल चलना है, ये नेम मैंने क्यों ओपन कर रखा है, यहाँ पे अपने को चलना है और इसके अंदर ये जो फॉर्म कंट्रोल है इसको आप लोग टारगेट कर लो, ठीक है। यहाँ पे आप सी एस एस पे जाओ, फॉर्म कंट्रोल पे जाके जो भी आपका सबसे पहले तो इनपुट है इसकी विड्थ को कर दो कंप्लीट हंड्रेड परसेंट, ठीक है, हंड्रेड परसेंट कर दो। और हाइट होगी वो आप लोग यहाँ पे सेट कर दो फोर्टी फाइव पिक्सल, ठीक है। और आपको बॉर्डर उसमें से हटाना नन कर दो, आउटलाइन आप नन कर सकते हो, आप लोग इसमें पैडिंग ऐड कर सकते हो बेसिकली ज़ीरो टॉप एंड बॉटम से एंड लेफ्ट एंड राइट से आप लोग फाइव पिक्सल सेट कर सकते हो, ठीक है। और जो बॉर्डर होगा बॉटम से वो आप लोग कौन सा सेट करोगे, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा बॉर्डर एंड बॉटम सॉलिड और यहाँ पे ट्रिपल एफ सेट करूँगा और मैं थोड़ा सा इसको लाइट करूँगा इस तरीके से। अब मैं सेव करूँगा इसको, पे चलूँगा तो क्या मिलता है अपने को, ऑलराइट, तो कुछ इस तरीके से तो दिखाई दिया, बहुत ही बढ़िया। अब जो अपना है फॉर्म उसको थोड़ा ऊपर से गैप चाहिए, तो मैं मार्जिन इसको टॉप से गैप दे दूंगा ट्वेंटी पिक्सल का काफ़ी है, ठीक है, इस तरीके से, बहुत ही बढ़िया। उसके बाद में क्या चाहिए, उसके बाद में अपने को चाहिए कि जो भी अपना फॉर्म कंट्रोल है, जो भी अपना फॉर्म कंट्रोल है वहाँ पे सिंपल चल के हम लोग मार्जिन इसमें ऐड करेंगे टॉप एंड बॉटम से ten pixel, left and right से ज़ीरो, ठीक है, इस तरीके से। और अभी के लिए यही होगा। उसके बाद मैं बैकग्राउंड का कलर इसमें ट्रांसपेरेंट करूँगा, होगा वो मैं यहाँ पे वाइट करूँगा। तो कुछ इस तरीके से इसमें कुछ चेंजमेंट नहीं आया, लेकिन मैं अगर इसको सेव करता हूँ पे देख सकते हो यूज़र नेम, ईमेल, फ़ोन, कुछ इस तरीके से बढ़िया लग रहा है, सही लग रहा है। तो यहाँ पे अपने को प्लेस होल्डर भी तो सेट करना रहता है, तो हम लोग यहाँ पे प्लेस होल्डर भी सेट करेंगे। प्लेस होल्डर किसका है बेसिकली, वो है डॉट फॉर्म एंड कंट्रोल पे सिंपल चल के जो इनपुट है वहाँ पे अपने को इसमें प्लेस होल्डर भी सेट करना है। तो हम लोग लिखेंगे सिंपल प्लेस होल्डर का जो कलर होगा वो हम लोग यहाँ पे वाइट ही कर देंगे इस तरीके से, ठीक है। प्लेस होल्डर का जो कलर होता है वो हम लोग यहाँ पे वाइट कर देंगे, तो ये वाइट हो जाएगा। उसके बाद में अपने को क्या करना है, उसके बाद में करना ये है कि हमने प्रॉपरली यहाँ पे गैप दे ही दिया। अब जो लेबल है तो यहाँ पे मैं सिंपल चलूँगा, मैं लिखूँगा जो फॉर्म कंट्रोल है, उसके बाद में जो लेबल है वहाँ पे जाओ, उसका जो कलर होगा वो आपको ट्रिपल एफ सेट करना है, मतलब वाइट सेट करना है। हम लोग अब यहाँ पे चलते हैं तो लेबल में कुछ फ़र्क आपको देखने को नहीं मिला, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे देख सकते हो इसका जो प्लेस होल्डर है वो काफ़ी ज़्यादा मैंने वाइट कर दिया। तो मैं क्या करूँगा, इसको थोड़ा सा डार्क करने की कोशिश करूँगा, ठीक है, इस तरीके से। अब जो बटन की हम लोग बात करें तो बटन बहुत ही सिंपल तरीके से हम लोग स्टाइल कर सकते हैं। तो ये जो बटन है ये बेसिकली फॉर्म के अंदर है, तो मैं यहाँ पे लिखूँगा डॉट फॉर्म अंडरस्कोर पे सिंपल जाओ, बटन पे सिंपल जाओ और आप लोग यहाँ पे लिखो पैडिंग पिक्सल। एक काम करता हूँ मैं, बेसिकली ये वाला बटन मैं यहाँ पे कैसे ले ही लेता हूँ, इसकी मैं प्रॉपर सी एस एस यहाँ पे ले लेता हूँ। तो एक काम करता हूँ मैं इसको कंप्लीट, ये जो कंप्लीट कोड है कॉपी करके मैं यहाँ पे क्या करूँगा, जो अपना बटन है ये वाला, इसके जस्ट नीचे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पे। इनफैक्ट मैंने पैडिंग ऑलरेडी यहाँ पे सेट कर ही रखी है, तो पैडिंग इस तरीके से मैं इसको हटा देता हूँ, ठीक है, और सब कुछ बढ़िया है। एक बार इसको टेस्ट करते हैं। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके से यहाँ पे एक बटन आ चुका अपने पास। मुझे पैडिंग इसकी लेफ्ट एंड राइट से ज़्यादा करनी पड़ेगी और इसको मुझे ज़्यादा करना पड़ेगा, ठीक है। और इसका जो कलर होगा वो मैं ब्लैक नहीं, मैं इसको वाइट करना चाहूँगा। तो इस तरीके से मैंने इसको सिंपल थोड़ा इस तरीके से वाइट कर दिया, ठीक है। ओके जी, बहुत ही बढ़िया। और इसमें जो कर्सर होगा वो मैं यहाँ पे पॉइंटर कर दूँ। यहाँ पे चलें तो इस तरीके से अपने को एक सबमिट का यहाँ पे बटन भी प्रॉपरली दिखाई दे रहा है। यहाँ पे जो Signup Form है और ये जो Signup Form अपने को यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इस Signup Form को अपने को वाइट करना है। तो बेसिकली वो भी फॉर्म के अंदर ही है, तो डॉट फॉर्म के अंदर जो एक एस टू था उसको ले लो और इसका जो कलर कोड होगा वो बेसिकली वाइट होगा, ठीक है। और इसको हम लोग मार्जिन बॉटम से गैप देंगे टेन पिक्सल का। तो मार्जिन बॉटम से मैंने इसको टेन पिक्सल का गैप दे दिया, तो ये थोड़ा सही हो जाएगा। अब मैं क्या करूँगा, एक बार सेव करके आपको, ठीक है, तो सेव मैंने करा नहीं किया इसको सेव। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो प्रॉपर यहाँ पे वाइट इसमें आता है और सही लग रहा है, बढ़िया लग रहा है, ठीक है। और एक काम और करेंगे, इसकी जो विड्थ था वो बहुत ज़्यादा है तो कम करेंगे, थर्टी फाइव परसेंट के समथिंग इसको करेंगे। और इसमें जो पैडिंग है वो भी मैंने काफ़ी ज़्यादा कर रखी है, तो पैडिंग भी मैं इसमें ज़्यादा नहीं, एटलीस्ट फिफ्टीन पिक्सल का करूँगा। इतना हमने हमारा काम यहाँ पे क्रिएट कर, हम इसका आउटपुट देखें तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे इसका आउटपुट आ रहा होता है। बढ़िया लग रहा है, ठीक लग रहा है। ज़्यादा इसकी हमने डिज़ाइन कुछ खास करी नहीं, बेसिक सी स्टाइल रखी है। अब जैसे अपने को चाहिए कि इसमें साइन अप विद गूगल हो, साइन अप विद गिटहब हो, तो वो सारी चीज़ें भी हम लोग आगे आने वाले वीडियो में कवर कर रहे होंगे। इसी सीरीज़ के अंदर है वो सारी चीज़ें, वो भी आपको इसमें पता चलेंगी कैसे करी जाती हैं। तो अभी के लिए मैंने एक सिंपल सा फॉर्म बना लिया ताकि मैं इसमें अपना बैक एंड यूज़ कर सकूँ और इसमें मैं अपना डेटा यहाँ पे कुछ यूज़र से टाइप करवा के डायरेक्टली मैं मोंगोडीबी के अंदर मैं इसको स्टोर करवा सकूँ, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हमने चीज़ यहाँ पे प्रॉपरली कर ली है। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि हम किस तरीके से एक लॉगिन पेज को क्रिएट कर सकते हैं। जैसे यूज़र अपना डेटा यहाँ पे सबमिट करे तो उसको लॉगिन पेज दिखाया जाए और वैसे ही वो लॉगिन पेज में जो अपनी डिटेल है वो फिल करे और वो फिर लॉगिन करे तो उसको प्रॉपर होम पेज दिखाया जाए। तो वो वाली फंक्शनलिटी हम लोग देखेंगे नेक्स्ट वीडियोज़ में और आपको बहुत कुछ इस सीरीज़ के अंदर सीखने को मिलने वाला है। आज तो एक सिंपल सा यूआई वाला पार्ट ही था, कोई ज़्यादा नहीं था, मुझे पता आप लोग इसको आराम से बना सकते हो। नीचे मैं कोड दे दूंगा इसका, आप लोग आराम से इस पर और ज़्यादा एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, ठीक है। आप इस यूआई को और ज़्यादा बेहतरीन बना सकते हो। सो गाइज आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys watching this video, bye bye.